नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूँ आप सभी मित्रों का एक बार फिर से हमारे इस यूटूब चैनल पे दोस्तों ये बात बिल्कुल सच है कि महिलाओं को समझ पाना इतना आसान काम नहीं है क्योंकि अधिकतर महिलाओं बोलती कुछ और है, और करती कुछ और है यदि पुरुस की बात करें, तो पुरुस अधिकतर खुले बिचारों बाला होता है उनके मन में अधिकतर जो कुछ आता है बहासानी से बता देते हैं महिलाओं के पेट में कोई भी बात नहीं पचती, ये आपने बिल्कुल सही सुनो है लेकिन खुद के गुप्त रहसे बो किसी को भी नहीं बताती है दोसरों की बात को ही पचाना उनके बस की बात नहीं होती लेकिन बो खुद के गुप्त रहसे को हमेशा गुप्त ही बनाए रखने की हर संभब कोसिस करती हैं किसी के पूछने पर भी आसानी से नहीं बताती है लेकिन महिलाओं के बहुगुप्त रहसे क्या है ये जानने के लिए हमारे साथ बने रहें वीडियो में बिल्कुल अंत तक क्योंकि वीडियो के अंत में हम आपको ये भी बताएंगे कि लडिकियां ऐसा वो कौन सा काम है जो अकेले में ही करना ज्यादा पसंद करती है तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको इसी के बारे में बताएंगे लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले किरपयां आप इस वीडियो को लाइक जरूर करे साथ ही चैनल को सस्क्राइब करके बिल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूले तो चलिए शुरू करते हैं हाज का वीडियो आचारे चारके के अनुसार महिलाएं नहीं बताती अपनी सारीडिक जरूरत के बारे में दोस्तों आपको बता दे कि महिलाएं भी पूरुसों की जैसे ही सम्मंध बनाने के लिए लालाईत रहती हैं लेकिन वो अपने रुची के बारे में किसी को नहीं बताती हैं यहां तक कि वो अपने पती को भी इस बारे में नहीं बताती हैं इसकी बज़े है कि महिलाओ को लगता है कि वो इस बारे में बात करेंगी तो अन्ने लोग क्या सोचेंगे अधिकतर महिलाएं इसी बज़े से इच्छा को मन में दबाये रखती हैं आगे आचारे चाड़क के कहते हैं आम तोर पर महिलाएं खुलकर गुप्त रहसियों पर बातें नहीं करती हैं दोस्तों आपने यह भी देखा होगा कि पुरुष चाहे बो एक दूसरे से अंजान हो फिर भी आसानी से खुलकर बातें कर लेते हैं लेकिन महिलाएं ऐसी बातें दूसरी महिलाओं से खुलकर कभी नहीं करती हैं आप चाहें तो अपनी पत्नी या महिला मित्र से पूँछ सकते हैं चारके के अनुसार महिलाएं दिखाबा ज्यादा करती हैं दोस्तों आपने देखा होगा कि अधितर महिलाएं निरंतर नए कपड़े पहन कर आती हैं रोजाना नए सेंडिल बगहरा पहिनती हैं और खुद को खूपसूरत दिखाने के लिए और भी बहुत कुछ करती हैं आपने नोटिस किया होगा कि कई लड़कियां हर जगह पर साज और स्रंगार के साथ जाती हैं जिसका मतलब है कि महिलाएं दूसरों को दिखाने के लिए सज़ती और समर्ती हैं महिलाएं अपनी खूपसूर्ती को बढ़ाने के लिए हर संभव कोशिस करती है चारक किनीति के अनुसार सारीरिक रूप से आसंतुष्ट महिला के अबयद संबंध बिक्सित होने की संभाबना बहुत अधिक होती है दोस्तों यदि अबयद संबंधों की बात करें तो अधिक्तर महिलाएं जब सारीरिक रूप से अपने साथी से खूस नहीं होती है तो अबयद संबंध का रिस्ता पनप जाता है अधिक्तर कारणों में से अबयद संबंध का यही सब से बड़ा कारण है महिलाओं के लिए उनकी सारीरिक जरूरत का पूरा नहीं होना उसे पागल बना सकता है आईसी इस्तिति मेबा सही गलत के बारे में कुछ भी नहीं सोचती है मित्रों इसके अलाबा चारके कहते हैं हर कुवारी लड़की अकेले में अपने राजकुमार के बारे में सोचती है दोस्तों लड़कियां भी लड़कों की तरह ही सोचती हैं कोई भी कुवारी लड़की जब अकेली होती है तो बहा अपने होने बाले पती के बारे में या अपने किसी पुरुस मित्र के बारे में सोचने लग जाती है वो या तो दिन के अंदर हुई अच्छी घटनाओ को याद करती है या भा आने बाले कल के बारे में सोच रही होती है कि उसे कैसा पती मिलना चाहिए और वो उसे कैसे कैसे प्रेम करेगा ऐसे ही बातों पर वो अकेले में सोचती रहती है आंत में आचार चारक के ने बताया है कि महिलाएं भाबनात्मक रूप से कमजोर होती है दोस्तों आपको पता होगा कि महिलाएं पूरुसों की तुलना में भावनात्मक रूप से कभी कमजोर होती हैं और बैसे भी पूरुसों की तुलना में महिलाएं जल्दी रो देती हैं इसकी बजह उनका भावनात्मक रूप से कमजोर होना ही होता है